नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के बारे में। अब ये जो आपका एक्ट है ये दिसंबर मंथ से ही बहुत न्यूज में रहा है, क्योंकि उस समय मदर टेरेसा फाउंडेशन थी, उसकी Foreign Funding को रोक दिया था इस एक्ट के अंडर। उसके अलावा और भी बहुत से एनजीओज हैं जिनके लिए परेशानी का सबब बन चुका है ये FCRA Act. अगर बात की जाए रिसेंटली ये न्यूज में क्यों रहा, तो यहाँ पे आपके तीन इंपॉर्टेंट एनजीओज हैं। पहला है आपका रामकृष्ण मिशन, दूसरा है आपका शिरडी साईं बाबा संस्थान, तीसरा है आपका तिरुमल तिरुपति देवस्थानम। इन तीनों एनजीओज की जो Foreign Funding आ रही थी, अब रिसेंट टाइम में उन्हें भी रोक दिया गया है। अब इस आर्टिकल को शुरू करने से पहले आइए देखते हैं कि ये आर्टिकल हमारे यूपीएससी प्रिपरेशन के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। देखिए, यूपीएससी ने पहले भी राइट टू एजुकेशन एक्ट के बारे में पूछा हुआ है। उसके अलावा जो आपका फेमा एक्ट है इसके बारे में भी यूपीएससी ने आपसे पूछा हुआ है। तो कहीं ना कहीं आपको आने वाले समय में फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के बारे में भी पूछा जा सकता है। इस वजह से ये टॉपिक आपके प्री और मेंस दोनों के लिए ही इंपॉर्टेंट है। आज की वीडियो में हम जानेंगे फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट 2010 में क्या प्रावधान है, foreign contribution regulation amendment act 2020 में क्या प्रावधान है और इससे किस तरह का इंपैक्ट पड़ रहा है इंडियन Society पे। अगर बात की जाए इसके इंपैक्ट की तो वो आपके मेंस के पर्सपेक्टिव से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपके साथ एक प्रोग्राम शेयर करना चाहता हूं जिससे आपके प्रीलिम्स और मेंस के मार्क्स में इंप्रूवमेंट आ सकती है। इस प्रोग्राम का नाम है IDMP 3। इस प्रोग्राम में ना केवल आपको डेली बेसिस पे 20 एमसीक्यूज मिलेंगे, बल्कि इसके साथ-साथ दो मेंस के क्वेश्चन भी मिलेंगे प्रैक्टिस के लिए। इसके अलावा हर वीकेंड पे आपको दो सेक्शनल टेस्ट मिलेंगे 100 मार्क्स के, और मेंस के प्रैक्टिस के लिए आपको दो सेगमेंट में हमने डिवाइड कर रखा है। एक में आपको ऑल्टरनेट वीकेंड पे 10 मेंस के क्वेश्चन मिलेंगे, उसके अलावा दूसरे ऑल्टरनेट वीकेंड पे आपको मेंस का एक सेक्शनल टेस्ट मिलेगा। अब इन टोटल बात की जाए, आपके पास 44 एमसीक्यू के सेक्शनल टेस्ट होंगे, उसके अलावा 10 फुल लेंथ टेस्ट होंगे और 4 सी सेट के टेस्ट भी इसमें इंक्लूडेड होंगे। अब मान लीजिए आपको किसी तरह की परेशानी है एनसीईआरटीज को लेके, तो यहाँ पे आपको ना केवल एनसीईआरटी के टेस्ट मिलेंगे बल्कि एनसीईआरटी की वीडियोस भी मिलेंगी। उसके अलावा आप यहाँ पे आंसर राइटिंग की वीडियोस भी देख सकते हैं जिससे आप इंप्रूव कर सकते हैं अपनी आंसर राइटिंग को। इसके अलावा इन टोटल आपको मेंस के 550 क्वेश्चंस मिलेंगे। अब बात की जाए मेंस की, तो यहाँ पे आपके 8 सेक्शनल टेस्ट और 4 फुल लेंथ टेस्ट को हम इवेल्युएट करके देंगे। उसके अलावा आपके 6 एसे टेस्ट ऐसे होंगे जो हम आपको इवेल्युएट करके देंगे।
अब इस प्रोग्राम से रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल कर सकते हैं या आप लॉग इन कर सकते हैं d p p dot onlyias dot in पे जाके। उसके अलावा आप हमें मेल भी कर सकते हैं info at the rate only I S dot com पे जाके। अब ये एक्ट रिसेंटली न्यूज़ में इसलिए रहा क्योंकि इसने लगभग 6000 एनजीओज की Foreign Funding को रोक दिया है। अब इसको रेगुलेट करता है आपका मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर। अब जितने भी आपके इंस्टीट्यूशन होते हैं जहां पे ऐसी फंडिंग आती है, मतलब Foreign Funding आती है, उन सभी इंस्टीट्यूट्स को मैंडेटरी है कि उन्हें होम मिनिस्ट्री के साथ रजिस्टर करना होता है। अब अगर वो ऐसा नहीं करते तो वो किसी भी तरह की Foreign Funding को रिसीव नहीं कर सकते। आइए सबसे पहले जानते हैं कि फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट 2010 में क्या प्रावधान है। इस एक्ट को इंप्लीमेंट करने की जिम्मेवारी दी गई है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर को। अब अगर आप एक बार इनके पास रजिस्टर करते हैं तो आप 5 साल के लिए निश्चिंत हैं। 5 साल बाद आपको एक बार फिर से इसके लिए रजिस्ट्रेशन करानी होगी। अब मान लीजिए अगर आप रजिस्ट्रेशन नहीं करवाते हैं तो क्या होगा? देखिए, आप मैक्सिमम 25,000 की डोनेशन ले सकते हैं। अगर इससे बियॉन्ड आपको कोई डोनेशन चाहिए तो आपको परमिशन चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर की। यहाँ पे जो आप फंडिंग रिसीव करेंगे वो 5 पर्पसेस के लिए ही हो सकती है: सोशल, एजुकेशन, रिलीजियस, इकोनॉमिक और कल्चरल। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात है, मान लीजिए आपने एजुकेशन के लिए फंडिंग ली, तो ऐसा नहीं है कि आप एजुकेशन की फंडिंग को किसी और जगह पे इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब कि आपने अगर एजुकेशन के लिए मनी ली है, मतलब पैसा आपको एजुकेशन के लिए आया है, तो आप उसे सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन के लिए ही यूज कर सकते हैं, रिलीजियस, सोशल और इकोनॉमिक पर्पसेस के लिए नहीं। अगर आप ऐसा करते हैं तो कहीं ना कहीं इस एक्ट का वायलेशन है और इसमें आपको सजा का भी प्रावधान है। आइए अब बात करते हैं किस तरह की अमेंडमेंट आई है आपकी 2020 के अमेंडमेंट से। देखिए, अब आपके जो सरकारी यानी पब्लिक सर्वेंट्स हैं, इनको किसी तरह का फॉरेन कंट्रीब्यूशन एक्सेप्ट करने की परमिशन नहीं है। अब कौन होते हैं पब्लिक सर्वेंट? देखिए, वो इंसान जो गवर्नमेंट की सर्विस में है या गवर्नमेंट से पैसा ले रहा है, तो वो सभी लोग आते हैं पब्लिक सर्वेंट की कैटेगरी में। मतलब जो पब्लिक ड्यूटी को परफॉर्म करते हैं वही होते हैं आपके पब्लिक सर्वेंट। इसके अलावा यहाँ पे रजिस्ट्रेशन के लिए आधार कार्ड को मैंडेटरी कर दिया गया है और यहाँ पे आधार कार्ड उन सभी ऑफिशियल्स के चाहिए जो डायरेक्टर की या की फंक्शनिंग की पोजीशंस पे हैं। अब यहाँ पे ये कहा गया है कि कोई भी इंसान Foreign Funding या कंट्रीब्यूशन ले सकता है, बट इसके लिए दो प्रावधान हैं। पहला, या तो आपको प्रायर परमिशन चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर से, दूसरा, दूसरा आप सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन को हासिल कर सकते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट से और इसे इशू करती है आपकी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर। उसके अलावा इस एक्ट के अंडर आपके जो स्टेट बैंक ऑफ India जिसकी ब्रांच है न्यू दिल्ली में, आप उसके ही डेजिग्नेटेड अकाउंट में ही फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट के अंडर अकाउंट खोल सकते हैं और उसी में आपका Foreign Funding का पैसा आ सकता है। इसके अलावा 2010 तक आप एडमिनिस्ट्रेटिव खर्चों के लिए लगभग 50% मनी को स्पेंड कर सकते थे। मान लीजिए 1 करोड़ रुपया आया है तो आप लगभग 50 लाख तक एडमिनिस्ट्रेटिव खर्चों के लिए निकाल सकते थे, लेकिन अब इसे घटाकर 2020 में 20% ही कर दिया गया था। उसके अलावा इस एक्ट में आपकी रजिस्ट्रेशन के सरेंडर करने के भी प्रावधान हैं और इसके अलावा अगर गवर्नमेंट को लगता है कि आप इन फंड्स का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं तो एक इंक्वायरी के थ्रू आपकी फंडिंग को रोका जा सकता है। उसके अलावा मान लीजिए एक एबीसी पर्सन है, इसके नाम पे ये फंड आया था, तो ये एबीसी पर्सन इस फंड को किसी और के नाम पे नहीं ट्रांसफर कर सकता, खासकर उन पर्सन्स को जो रजिस्टर्ड नहीं है आपके फॉरेन कंट्रीब्यूशन एक्ट के अंडर। आइए अब जानते हैं इससे रिलेटेड कुछ इश्यूज को। देखिए, इस एक्ट की इंप्लीमेंटेशन से कई लोगों के लाइवलीहुड पे बहुत ज्यादा असर पड़ा है। मान लीजिए जो भी आपके वर्कर्स थे इस एनजीओ के साथ जुड़े हुए थे, जो यहीं से ही पैसा कमाते थे। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए किसी एनजीओ ने कोई स्कूल खोल रखा है, अब उस स्कूल में कोई टीचर है जो इस एनजीओ से पैसे ले रहा है, मतलब उसका लाइवलीहुड इस एनजीओ पे डिपेंडेंट है। अब अगर उनको फंडिंग नहीं मिल पाई तो वो इन टीचर्स को सैलरी नहीं प्रोवाइड कर पाएंगे। तो इसके कारण आप ये देखते हैं कि कई लोगों के लाइवलीहुड पे इंपैक्ट पड़ सकता है। उसके अलावा जो आपका सोशल सेक्टर है उसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा नेगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है। अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि मान लीजिए अभी जैसे कोविड की सिचुएशन चल रही है, बहुत से एनजीओज ऐसे होंगे जो Foreign Funding की मदद से गरीबों को खाना पहुंचा पा रहे हैं। अब अगर इन्हें फंडिंग नहीं मिलेगी तो ये फूड और मेडिसिन का खर्चा कैसे उठा पाएंगे इन गरीबों का। उसके अलावा हम कई बार देखते हैं कि कुछ एनजीओज रिसर्च वर्क में लगे होते हैं। अब ये जो रिसर्च वर्क में एनजीओज लगे होते हैं ये मेजरली डिपेंडेंट होते हैं आपके एनजीओ को आई फंडिंग पे। अब मान लीजिए इन एनजीओज के पास फंड ही नहीं है तो क्या ये रिसर्च कंडक्ट हो पाएगी? बिल्कुल भी नहीं। तो कहीं ना कहीं ऐसी रिसर्च में भी कमी देखने को मिल सकती है। उसके अलावा इसमें यह कहा गया है कि कोई भी एनजीओ जैसे नेशनल इंटरेस्ट, पब्लिक इंटरेस्ट या इकोनॉमिक इंटरेस्ट ऑफ स्टेट के अगेंस्ट वर्क करता है तो उसकी फंडिंग रोकी जा सकती है। अब ये जो आपकी सभी टर्म्स हैं इनको हमने कभी क्लियरली डिफाइन नहीं किया है। अब ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, ऐसा कहना है UN special rapporteur on right to freedom of peaceful assembly and association का। इन्होंने FCRA Act 2010 को एनालाइज किया था 2016 में और इन्होंने अपनी फाइंडिंग में ऐसी बातें कही थी। उसके अलावा ये कहीं ना कहीं आपके आर्टिकल 19(1 क्लॉज सी का उल्लंघन है, क्योंकि वहां पे हमें फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन है। उसके अलावा ये आपके इंटरनेशनल लॉज का भी वायलेशन है, क्योंकि जो आपका universal declaration of human right है इसका आर्टिकल 20 ये आपको राइट देता है कि आपके पास फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन है। उसके अलावा ये वायलेट करता है आपके right to freedom of speech को, जो आर्टिकल 19 क्लॉज 1 क्लॉज ए में मेंशन है। अब ऐसा क्यों कह रहा हूं? अब ये जो एनजीओज हैं ये एक तरह से आपकी Society की आवाज है। अब अगर Society में कुछ भी गलत हो रहा होता है तो ये एनजीओज गवर्नमेंट की उस रॉन्ग डूइंग के अगेंस्ट आवाज उठाते हैं अब कहीं ना कहीं इनके पास ये फंडिंग नहीं है तो इसके कारण इनकी फंक्शनिंग में प्रॉब्लम आ सकती है। तो इस वजह से हम ये कह सकते हैं कि ये जो आपका FCRA Act है ये कहीं ना कहीं इसको भी वायलेट करता है। उसके अलावा कुछ पॉलिटिकल पार्टीज को आप Foreign Funding के लिए अलाउ कर रहे हैं और कुछ अदर पार्टीज को आप अलाउ नहीं कर रहे हैं, तो ये तो कहीं ना कहीं आपकी इनइक्वालिटी हुई ना, मतलब जो आपका राइट टू इक्वालिटी है ये तो उसका भी वायलेशन है। अब ये तो बात हुई इस एक्ट में बुराइयां क्या हैं। आइए अब जानते हैं इस एक्ट की अच्छाइयों के बारे में। देखिए, पहली बात तो ये हो गई कि ये India की यूनिटी और इंटीग्रिटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आप कई बार देखते हैं कि जो आपके फॉरेन कंट्रीज हैं India में डिस्टेबलाइजेशन लाने के लिए एनजीओज का इस्तेमाल करते हैं, तो ऐसी सिचुएशन में ये एक्ट बहुत कारगर साबित होता है। उसके अलावा India की सॉवरेनिटी को मेंटेन करने के लिए भी ये एक्ट बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो भी लोग Foreign Funding के ऊपर डिपेंडेंट हैं वो एक प्रोपोगंडा फैलाने की कोशिश करते हैं, जिसके कारण गवर्नमेंट की डे टू डे वर्किंग के ऊपर इंपैक्ट तो पड़ता ही है, बल्कि India की सॉवरेनिटी के ऊपर भी इंपैक्ट पड़ता है। उसके अलावा कई एनजीओज के ऊपर ऐसा भी इल्ज़ाम लगता है कि वो इन फंडिंग का इस्तेमाल करते हैं कन्वर्जन के लिए, तो कहीं ना कहीं India की Society की हार्मोनी के लिए ये अच्छा नहीं है। अब बहुत बार हम बात करते हैं गवर्नमेंट की ट्रांसपेरेंसी के बारे में, बट इन एनजीओज की ट्रांसपेरेंसी के बारे में तो कोई भी बात नहीं करता। अब जब तक ये गवर्नमेंट लॉ नहीं लेके आई थी उससे पहले तक ये एनजीओज बहुत सा पैसा अपना एडमिनिस्ट्रेटिव खर्चों के लिए निकाल देते थे, मतलब ऐसे ही किसी भी काम के लिए यूज कर लेते थे और इसे एडमिनिस्ट्रेटिव खर्चों में दिखा देते थे। तो because of this lack of transparency इस एक्ट की हमें जरूरत थी। अब अंत में मैं आपको यही कहना चाहूंगा कि यहाँ पे गवर्नमेंट को one size fit all policy अपनानी नहीं चाहिए। मतलब कुछ एनजीओज ऐसे भी हैं जो अच्छा काम कर रहे हैं, उनको और प्रोत्साहन की जरूरत है, उनकी प्रॉपर वर्किंग को इंश्योर करना चाहिए गवर्नमेंट को, और इस एक्ट को जुडिशली यूज करना चाहिए। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, धन्यवाद।